नमस्कार, राजस्थान की वे समस्त छात्राएं जिन्होंने है जो 2020-21 या फिर 2021-22 में जिन्होंने टेंथ या ट्वेल्थ पास कर रखी है और उन्होंने राजस्थान गार्गी प्रोत्साहन पुरस्कार राशि के लिए है जो अवार्ड के लिए आवेदन कर रखा, ऑनलाइन फॉर्म भर रखा है। तो यहाँ पर आप सभी के लिए है जो एक बड़ी अपडेट है, समस्त छात्राओं के लिए यहाँ पर खुशखबरी है कि राज्य सरकार ने है जो बालिका शिक्षा फाउंडेशन के लिए जो बजट है वो जारी कर दिया गया है। अब आपको है जो गार्गी पुरस्कार योजना का जो अवार्ड है, साथ में जो प्रोत्साहन राशि है वो जल्दी आपके अकाउंट में है जो ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो इस वीडियो में बड़ी अपडेट है, वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि जो भी बहन है जिन्होंने आवेदन कर रखा उन तक है जो ये लेटेस्ट अपडेट है जो पहुंच जाए। और आपसे निवेदन है वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। चलिए इसको डिटेल में देख लेते हैं। आप यहाँ पर हेडलाइंस देख सकते हो, उनसत्तर हजार बालिकाओं को गार्गी और इकतीस हजार को दिया जाएगा बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार। इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी से लाइक कर दीजिए। राज्य के उनसत्तर हजार बालिकाओं को गार्गी पुरस्कार और इकतीस हजार को बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार है जो दिया जाएगा। शिक्षा सत्र 2020-21 की छात्राओं को पुरस्कृत करने के लिए बालिका शिक्षा फाउंडेशन को 36 करोड़ रुपए का बजट है वो प्राप्त हो चुका है और पुरस्कार की राशि है वो छात्राओं को वितरित करने का कार्य वो शीघ्र ही स्टार्ट किया जाएगा। ठीक है, दरअसल शिक्षा सत्र 2020-21 की गार्गी अवार्ड के लिए है जो एक लाख पैंतीस हजार बालिका प्रोत्साहन के लिए है जो इकहत्तर हजार छात्राएं पात्र है। ठीक है, लेकिन अभी तक करीब एक लाख छात्राओं ने ही ऑनलाइन आवेदन किया है। हालांकि आवेदन की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, वो तीन जून से है जो स्टार्ट है। इसमें तीन बार आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो एक्सटेंड की गई है। ठीक है, यानी कि आगे बढ़ेगी है। बावजूद इसके भी पचास परसेंट यानी कि करीब एक लाख बालिकाओं ने है जो अब तक आवेदन नहीं किया है। ऑनलाइन आवेदन की जो अब लास्ट डेट है वो दो दिन उसमें शेष है, यानी कि तीस सितंबर दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट रखी गई है। तो वंचित बालिकाओं के पास अब दो दिन का समय बाकी है। बालिका शिक्षा फाउंडेशन के अधिकारियों ने बताया कि अब आवेदन की तिथि में है जो बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। तो अभी आप में से कोई भी बहन है जो जिन्होंने आवेदन नहीं किया गार्गी अवार्ड के लिए, तो आप है जो ऑनलाइन आवेदन कर सकती हैं। ठीक है, बसंत पंचमी पर है जो मिलता है गार्गी पुरस्कार अवार्ड, इस बार देरी से, देरी क्यों हो रही है? टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा में जो उत्तीर्ण छात्रा हैं उनको बसंत पंचमी पर है जो गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार से है जो सम्मानित किया जाता है। लेकिन कोरोना के कारण पिछले शिक्षा सत्र की छात्राओं को जो इस साल बसंत पंचमी पर पुरस्कार की राशि है वो प्रदान नहीं की गई थी। आवेदन की प्रक्रिया है वो पूरी होने के बाद इन्हें पुरस्कार के जो पुरस्कार की राशि है वो प्रदान की जाएगी। कोरोना में फॉर्मूले से पास होने के कारण है जो इसमें नियम बदल दिए गए हैं। कौन से नियम है देख सकते हैं आप। शिक्षा सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस में कोरोना के चलते फॉर्मूले के तहत दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को पास किया गया। ऐसे में गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार की जो पात्र छात्राएं हैं उनकी संख्या में है जो बढ़ोतरी हो गई, क्योंकि परसेंटेज ज़्यादा दिए गए थे। सरकार ने यहाँ पर 75 परसेंट के स्थान पर अब है जो 90 परसेंट अंक लाने वाली बालिकाओं को है जो दोनों पुरस्कार के लिए पात्र माना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए बड़ी अपडेट है। बिल्कुल यहाँ पर जो राज्य सरकार ने बजट है वो गार्गी पुरस्कार और प्रोत्साहन राशि के लिए बजट जारी कर दिया गया है। जल्दी आपको प्रोत्साहन राशि पुरस्कार है वो दिया जाएगा। तो आपको इस चैनल पर जब भी जो प्रोत्साहन राशि है वो देना शुरू हो जाएगी तब है जो आपको इस चैनल के माध्यम से आप सबसे पहले वो अपडेट दे दी जाएगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर करें। Thanks for watching.